आपके पास भी बहुत सारे कटे-पिटे नोट हैं और कोई भी दुकानदार उन्हें लेता नहीं है तो आप उन्हें आराम से एक्सचेंज करा सकते हैं बैंक में जाकर, और बैंक नोटों को एक्सचेंज करने से मना नहीं कर सकता है, और अगर ऐसा वो करता है तो आप आरबीआई में कंप्लेन भी कर सकते हैं। जी हाँ, कुछ शर्तें हैं नोट को एक्सचेंज कराने की कि मान लीजिए आप जानबूझकर नहीं आपने जलाया हो या जानबूझकर आपने काटा फाड़ा ना हो उसे, उसके अलावा तो कैसे भी कटे पिटे जले नोट आपको बैंक वापस करके देगा। अब मान लीजिए एटीएम से आपने पैसे निकाले और फटे हुए निकल गए, तो जिस बैंक का वो एटीएम है उस बैंक में जाकर आप लिखित में अपनी कंप्लेन दर्ज करें और उसमें एटीएम स्लिप लगाएं या फिर एसएमएस में आई हुई डिटेल्स डालें और उसे जमा कर दें, आपको आपके पैसे वापस मिल जाएंगे। उसके अलावा इसमें एक और शर्त ये है कि आपके जो नोट हैं वो 20 होने चाहिए गिनती में, 20 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, और कुल राशि उनकी 5000 होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो आपके नोट आसानी से एक्सचेंज हो जाएंगे। उसके अलावा ज़्यादा जानकारी के लिए आप वन ट्रिपल फोर ज़ीरो पे मिस्ड कॉल दे सकते हैं और सारी जानकारी।